नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with D K में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि नौ दिसंबर को CTET की एग्ज़ाम होने वाली है, उसी को देखते हुए मैं यह हिंदी के तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं। आप दोस्तों इन प्रश्नों को देखकर कहेंगे कि सर ये तो बहुत सरल प्रश्न है, ऐसे CTET एग्ज़ाम में नहीं पूछे जाते, पर ऐसे प्रश्न दोस्तों आते हैं और कहीं ना कहीं ये प्रश्न पूछे गए हैं। ये उन्हीं प्रश्नों का संग्रह है और ऐसा नहीं है कि दोस्तों कि जो एग्ज़ाम है CTET की उसमें कठिन ही पूछेंगे, कुछ प्रश्न सरल भी आते हैं। उसी को देखते हुए ये वीडियो बना रहा हूँ। तो अंत में जरूर बताइएगा कि जो तीस प्रश्न है उसमें आपको कितने नंबर आए और आज का वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आज का पहला प्रश्न है, कौन सा वर्ण घोष नहीं है? दोस्तों आपके सामने चार विकल्प है, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा वर्ण ऐसा है जो घोष नहीं है। ए, छ, आ या फिर डा। तो इसका राइट आंसर है जो घोष शब्द है, पहले दोस्तों उनके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर ए, आ और डा ये तीनों ही घोष शब्द है। जो छ शब्द है दोस्तों ये घोष शब्द नहीं है, ये एक अघोष शब्द है। अगला प्रश्न है, किस शब्द में ऋषि स्वर नहीं है? कौन सा शब्द है दोस्तों जिसमें ऋषि स्वर नहीं है? कृपा, कृष्ण, दृष्टि या फिर रिवाज। बहुत ही सरल प्रश्न दोस्तों, चार विकल्प पढ़कर ही आप इसका आंसर दे सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा जो रिवाज रिवाज शब्द है दोस्तों इसमें ऋषि स्वर नहीं है। बाकी कृपा, कृष्ण और दृष्टि इन तीनों में ही ऋषि स्वर है। तो इसका राइट आंसर होगा चौथा। अगला प्रश्न है, किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? दोस्तों कौन सी ध्वनियां है जिसको अनुस्वार कहा जाता है? आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा स्वर के बाद आने वाली नासिक के ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों पहला होगा। अगला प्रश्न है, किस शब्द में गुण संधि है? वहाँ कौन सा शब्द है दोस्तों जिसमें गुण संधि का प्रयोग हुआ है? सिंधुर्मी, भारतेंदु, नारीश्वर या फिर लोकेश्वर। तो इसका राइट आंसर है भारतेंदु शब्द में गुण संधि का प्रयोग हुआ है। अगला प्रश्न है, वृक्षाया का संधि विच्छेद होगा। क्या होगा दोस्तों वृक्षाया का संधि विच्छेद? आपके सामने चार विकल्प है, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो इसका सही आंसर होगा वृक्षः प्लस छाया, यहाँ इसका संधि विच्छेद होगा। अगला प्रश्न है, समश्रु शब्द का तद्भव रूप होगा। कौन सा है दोस्तों समश्रु शब्द का तद्भव रूप? मूछ, अश्रु, आशु या फिर ससुर। तो इसका सही आंसर होगा जो समश्रु शब्द का तद्भव रूप होगा वो मूछ होगा, याद रखिएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है, विपरीत अर्थ का बोध कराने वाले शब्द को कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों विपरीत शब्द का बोध कराने वाले शब्द को? पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, समानार्थ शब्द या फिर एकार्थ शब्द। तो इसका सही आंसर होगा जो विपरीत अर्थ का बोध कराने वाले शब्द को हम विलोम शब्द कहते हैं। काफ़ी अच्छा और काफ़ी सरल प्रश्न था दोस्तों ये। अगला प्रश्न है, वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है। जो वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है दोस्तों उसको बताना है। रंग है, आकाश है, जाति है या फिर अक्षर है। तो इसका सही आंसर है जो वर्ण शब्द का अर्थ नहीं है दोस्तों वो आकाश है। वर्ण शब्द का अर्थ रंग, जाति और अक्षर होता है, आकाश वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता। अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द कमल का पर्यायवाची नहीं है? वो कौन सा शब्द है दोस्तों जो कमल का पर्यायवाची नहीं है? यदि आपको कमल के पर्यायवाची पता है तो इसका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों, जो कमल का पर्यायवाची शब्द नहीं है वो मनसिज नहीं है। अगला प्रश्न है, जिसका मन व ध्यान दूसरी तरफ हो के लिए एक शब्द होगा। क्या होगा दोस्तों? एक शब्द जिसका मन व ध्यान दूसरी तरफ हो, मनन, बेध्यान, मनवा या फिर अन्य मनस्क। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों, जिसका मन व ध्यान दूसरी तरफ हो उसके लिए एक शब्द अन्य मनस्क होगा। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों चौथा होगा। अगला प्रश्न है, अभिधा शब्द शक्ति में वाच्यार्थ प्रकट होता है, लक्ष्यार्थ प्रकट होता है, व्यंग्यार्थ प्रकट होता है या फिर विचित्र अर्थ प्रकट होता है। आपके सामने चार विकल्प है दोस्तों, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो इसका सही आंसर होगा अभिधा शब्द शक्ति में वाच्यार्थ प्रकट होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों पहला होगा। अगला प्रश्न है, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। क्या आते हैं दोस्तों भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत? सबसे पहले तो आपको भाववाचक संज्ञा की परिभाषा याद होनी चाहिए। यदि आपको उसकी परिभाषा याद है तो आप इस प्रश्न को गलत नहीं करेंगे। किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण या धर्म, दशा आदि का बोध होता है उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। यदि दोस्तों हम साधारण भाषा में बात करें तो जिन चीज़ों को हम महसूस करते हैं उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। यहाँ पर दोस्तों सेकंड वाला जो विकल्प रहेगा गुण दोष, यहाँ भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है, मदन काली पतलून पहनकर खेलने आया में विशेषण है। यहाँ पर दोस्तों आपको विशेषण की परिभाषा याद होनी चाहिए, तभी आप इसका आंसर सही कर पाएंगे। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं ऐसे शब्दों को विशेषण कहा जाता है। यहाँ दिए गए वाक्य में मदन काली पतलून पहनकर खेलने आया में काली शब्द पतलून की विशेषता प्रकट कर रहा है, अतः विशेषण शब्द क्या होगा दोस्तों? यहाँ पर विशेषण शब्द काली होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों पहला होगा। अगला प्रश्न है, वहाँ मोहन के रिक्त स्थान कोई नहीं था, वाक्य में रिक्त स्थान पर प्रयुक्त होगा। बहुत ही सरल प्रश्न दोस्तों, आप सब आपको सभी को पता होगा क्या होगा यहाँ पर, या और अलावा या फिर अथवा। तो इसका सही आंसर होगा वहाँ मोहन के अलावा कोई नहीं था, वाक्य में रिक्त स्थान पर प्रयुक्त होगा। तो इसका राइट आंसर होगा तीसरा। अगला प्रश्न है, हमें सफलता मिलने तक प्रयास करना चाहिए, इस वाक्य में तक है समुच्चय बोधक अवयव है, क्रिया विशेषण है, संबंध बोधक अवयव है या फिर विस्मयादि बोधक अवयव है। तो इसका सही आंसर होगा हमें सफलता मिलने तक प्रयास करना चाहिए, इस वाक्य में तक संबंध बोधक अवयव है। अगला प्रश्न है, को और के लिए यहाँ किस कारक के चिन्ह है दोस्तों? किस कारक के चिन्ह है? आपको सभी को पता होगा कि कारक आठ प्रकार के होते हैं, कौन कौन से होते हैं दोस्तों यह भी पता होगा। अब आपको यह बताना है कि को और के लिए यहाँ किस कारक का चिन्ह है, संप्रदान कारक का है, करण कारक का है, अपादान कारक का है या फिर संबोधन कारक का है। तो उसका सही आंसर है को और के लिए यहाँ संप्रदान कारक का चिन्ह है। अगला प्रश्न है, उद्देश्य और विधेय किसके अंग है? वाक्य के हैं, रचना के हैं, शब्द के हैं या फिर अर्थ के? काफ़ी सरल प्रश्न है दोस्तों, आपको सभी को पता होगा। इसका राइट आंसर होगा उद्देश्य और विधेय वाक्य के अंग है। अगला प्रश्न है, तेंदुलकर ने एक ओवर में पांच छक्के लगाए, इस वाक्य में उद्देश्य है, छक्के हैं, तेंदुलकर है, ओवर है या फिर पांच है। तो इसका सही आंसर है तेंदुलकर ने एक ओवर में पांच छक्के लगाए, इस वाक्य में जो उद्देश्य है दोस्तों वो क्या है? तेंदुलकर है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दूसरा होगा। अगला प्रश्न है, इस विराम चिन्ह का नाम क्या है? दोस्तों आपको अच्छे से दिख रहा होगा जो विराम चिन्ह लगा हुआ है, इसका नाम बताना क्या है, इसे क्या कहते हैं? अर्धविराम कहते हैं, विराम कहते हैं, अल्प विराम कहते हैं या फिर हंस पद कहते हैं। बहुत ही सरल प्रश्न दोस्तों, आप सभी को पता होगा। तो इसका राइट आंसर है ये जो विराम चिन्ह का नाम होता है दोस्तों वो अर्धविराम होता है। इसका जो सही आंसर होगा पहला वाला होगा। अगला प्रश्न है, किसी कठिन शब्द को स्पष्ट करने के लिए किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? विवरण चिन्ह का, निर्देशक का, कोष्टक का या फिर उपविराम का। काफ़ी अच्छा और बहुत ही सरल प्रश्न है दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा जब हम किसी कठिन या जटिल शब्द के साथ साथ उसके सामान्य अर्थ व्यक्त करते हैं तब उसे एक कोष्टक के अंदर रखते हैं और कोष्टक का चिन्ह होता है दोस्तों इस प्रकार का होता है, आपको सभी को पता होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा तीसरा रहेगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, अवसर का लाभ उठाना के लिए उपयुक्त है। जो अवसर का लाभ उठाना दोस्तों एक मुहावरा है ये, इसका अर्थ आपको बताना है। बहती गंगा में हाथ धोना, आकाश पाताल एक करना, फूला ना समाना या फिर अंगारों पर पैर रखना। बहुत ही अच्छा और बहुत ही सरल प्रश्न है दोस्तों। इसका सही आंसर होगा जो अवसर का लाभ उठाना, इसका जो अर्थ होता है, इसका जो मुहावरे का अर्थ होता है वो बहती गंगा में हाथ धोना होता है। अगला प्रश्न है, बाधा डालना मुहावरे का अर्थ है। अब आपको बताना दोस्तों जो बाधा डालना है ये मुहावरे का अर्थ क्या है? पाला पड़ना, रोड़ा अटकाना, बरस पड़ना या फिर दांतों में जीभ होना। चार विकल्प दोस्तों इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर होगा जो बाधा डालना है इसका मुहावरे का जो अर्थ होता है वो बरस पड़ना होता है। जो इसका सही आंसर होगा दोस्तों तीसरा होगा। अगला प्रश्न है, अपना हाथ जगन्नाथ का अर्थ है। दोस्तों काफ़ी लोकप्रिय और काफ़ी फेमस ये मुहावरा है, इसको आपको सभी को पता होगा इस मुहावरे के बारे में कि इसका अर्थ क्या होता है। मनमानी करना, अपना हाथ पूजनीय होता है, अपने हाथ से काम करना ही उपयुक्त होता है या फिर अपने हाथ से दान करना। तो इसका सही आंसर होगा अपना हाथ जगन्नाथ। मुहावरे का अर्थ है अपने हाथ से काम करना ही उपयुक्त होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों तीसरा होगा। अगला प्रश्न है, मैं तुम सबको खूब समझता हूँ, तुम सब एक जैसे हो के लिए उपयुक्त है। चोर चोर मोसरे भाई, एक ही थाली के चट्टे बट्टे। यहाँ पर दोस्तों थैली नहीं है, यहाँ पर थाली है। केर बेर का संग, जैसे नागनाथ वैसे सांपनाथ। तो इसका राइट आंसर है मैं तुम सबको खूब समझता हूँ, तुम सब एक जैसे हो के लिए उपयुक्त है एक ही थाली के चट्टे बट्टे। अगला प्रश्न है, अधिसूचना का प्रकाशन कहाँ होता है? कहाँ होता है दोस्तों?
राजपत्र या गजट, समाचार पत्र, सूचना पट या फिर इनमें से कहीं नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा गजटों या राजपत्रों के लिए अधिसूचना का प्रकाशन होता है। जो इसका दोस्तों पहला वाला विकल्प रहेगा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, निविदा सूचना का उद्देश्य होता है सामान की आपूर्ति करवाना, सामान की नीलामी, निर्माण कार्य करवाना या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा किसी निर्माण कार्य में सामान की आपूर्ति करवाना तथा सामान की नीलामी करवाना आदि सभी निविदा सूचना के उद्देश्य है। तो इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, किसी कार्यालय द्वारा एक साथ अनेक प्रेषितियों को भेजा जाने वाला शासकीय पत्र ज्ञापन या आदेश कहलाता है। परिपत्र, विज्ञापन, अधिसूचना या फिर आवेदन। क्या कहलाता दोस्तों? तो इसका राइट आंसर होगा वहां शासकीय पत्र, ज्ञापन या आदेश जो किसी कार्यालय द्वारा एक साथ अनेक प्रेषितियों को भेजा जाता है उसे हम परिपत्र कहते हैं या फिर वो परिपत्र कहलाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों पहला होगा। अगला प्रश्न है, आपके सामने गद्यांश दिया हुआ है दोस्तों, जिसको पढ़कर आपको प्रश्न क्रमांक अंठावन से लगाकर साठ तक इसी गद्यांश में से आंसर देना है। आपको मैं गद्यांश पढ़कर सुना देता हूँ। कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। यह केवल नीति और सद्वृद्धि का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी जो उसे दिन रात अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बाहों के समान होगी जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी। दोस्तों ये एक गद्यांश था। अब अपन डायरेक्ट इसके प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। इसमें जो, जो पहला प्रश्न है आपको अंठावन से लगाकर साठ तक यानी कि जो तीन प्रश्न हैं उनके आंसर आपको इसी गद्यांश में से देने हैं। पहला प्रश्न है, इस गद्यांश का शीर्षक होगा, क्या होगा? कुसंग की महत्ता, अच्छी संगति, संगति या फिर युवा पुरुष। तो इसका सही आंसर है जो दिए गए गद्यांश का सर्वाधिक उपयुक्त जो शीर्षक होगा दोस्तों वो संगति होगा। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों तीसरा रहेगा। अगला प्रश्न है, कुसंग का अर्थ है, जो कुसंग है इसका अर्थ बताना है आपको क्या है? कुशल साथी, कक्षा के साथी, संगति के साथी या फिर बुरी संगति। इसका राइट आंसर है कुसंग का जो सामान्य अर्थ होता है दोस्तों वो बुरी संगति होता है। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों चौथा रहेगा। अगला और लास्ट प्रश्न है, इस गद्यांश का केंद्रीय भाव है संगति का महत्व, युवा पुरुष, नीति और सद्वृत्ति या फिर उन्नति। तो इसका राइट आंसर होगा जो इस गद्यांश का केंद्रीय भाव है दोस्तों वो संगति का महत्व है। तो यहाँ पर दोस्तों तीस प्रश्न समाप्त होते हैं हिंदी के। आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मेरे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। और अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।